नमस्कार, हमारे IGNOU audiobooks चैनल पर आपका स्वागत है। इंदिरा गाँधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय सतत शिक्षा विद्यालय प्रमाण पत्र कार्यक्रम पोषण एवं बाल देखभाल में सर्टिफिकेट CNCC, CNCC-2 बाल निगरानी सेवा का प्रबंधन BLOC के थ्री बाल विकास तेरह से उन्नीस साल के दौरान इकाई बारह शारीरिक और क्रियात्मक विकास बढ़ती हुई गतिशीलता और नियंत्रण। 12.1 प्रस्तावना। जैसा कि आपने खंड दो में पढ़ा, बारह माह के शिशु किसी सहारे को पकड़ उठ खड़े हो सकते हैं और सहारे के साथ कुछ कदम चलने भी लगते हैं। वे वस्तुओं की ओर हाथ बढ़ाकर उन्हें उठा भी सकते हैं। आइए अब हम एनी से मिलें जो एक माह बाद तीन वर्ष की हो जाएगी। एनी दौड़ सकती है, एक के बाद दूसरा कदम रख वयस्कों की भांति सीढ़ियां चढ़ सकती है तथा उल्टा अर्थात पीछे की ओर भी चल सकती है। अब उसका संतुलन पहले से बेहतर है। जब भी उसे अपने भाई की कापी कहीं इधर-उधर पड़ी मिल जाती है तो वह उसके पत्रों पर स्क्रिबलिंग करने से नहीं चूकती। जबकि एनी को ऐसा करने में मजा आता है, उसके भाई को उसकी इस हरकत पर बहुत खीज आती है। पानी से खेलना, उसमें छप-छपाना, पानी को एक बर्तन से दूसरे में उड़ेलना उसका एक प्रिय खेल है। सहारे को पकड़ पकड़ कर चलने से लेकर दौड़ सकने, छोटी छोटी वस्तुओं को पकड़ने से लेकर उत्साहपूर्वक स्क्रिबलिंग कर पाने तक की अवस्थाओं के बीच कौन-कौन से विकास हुए। आइए अब हम तेरह से छत्तीस माह के बच्चों के स्थूल और सूक्ष्म क्रियात्मक कौशलों के विकास तथा इस अवधि में होने वाले शारीरिक विकास के विषय में पढ़ें। उद्देश्य। इस इकाई को पढ़ने के पश्चात आप तेरह से छत्तीस माह की अवधि में होने वाले शारीरिक विकास का वर्णन कर सकेंगे। तेरह से छत्तीस माह की अवधि के दौरान होने वाले स्थूल और सूक्ष्म क्रियात्मक कौशलों के विकास को समझ पाएंगे और तेरह से छत्तीस माह के बच्चों की आहार तथा स्वास्थ्य संबंधी समुचित देखभाल के बारे में जान पाएंगे। बारह दो शारीरिक विकास। तेरह से छत्तीस माह की अवस्था में यद्यपि वृद्धि जीवन के प्रथम वर्ष की तरह तीव्र नहीं होती, तथापि यह बाल्यावस्था के आगामी वर्षों के मुकाबले में तीव्र होती है। दो साल के होने तक बच्चों का कद उनके वयस्क होने पर जो कद होगा उसका आधा हो जाता है और जो वजन उनके उन्नीस साल की आयु में होना होता है उसका पांचवां हिस्सा इस उम्र तक हो जाता है। तालिका 12.1 में एक से तीन वर्ष के सामान्य स्वस्थ बच्चों के औसत वजन तथा कद दिए गए हैं।
जैसा कि आप अब तक जान गए होंगे, वृद्धि की दर में वैयक्तिक भिन्नताएँ होती है और इसी कारण एक ही उम्र के बच्चे एक दूसरे से लंबाई और वज़न में काफ़ी हद तक भिन्न हो सकते हैं। तालिका 12.1 भारतीय बच्चों की औसतन लंबाई और वज़न। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। लंबाई तथा वज़न के बढ़ने के साथ साथ शरीर के अनुपात में भी परिवर्तन होता है। सिर का आकार बढ़ता है और दो वर्ष की आयु में यह बच्चे की लंबाई का लगभग एक चौथाई हिस्सा हो जाता है। प्रथम वर्ष की अपेक्षा इस अवधि में और टांगें बाहें तीव्र गति से बढ़ती है। इस अवधि में बाहों की लंबाई जन्मोपरांत बाहों की लंबाई से 60 से 70 प्रतिशत बढ़ती है। टांगों की लंबाई अपेक्षाकृत धीमी गति से बढ़ती है और यह जन्मोपरांत टांगों की लंबाई के मुकाबले में 40 प्रतिशत बढ़ती है। इन परिवर्तनों के फलस्वरूप इस अवधि के बच्चों का शरीर शिशु के मुकाबले ज़्यादा समानुपाती लगता है और इस कारण उसका संतुलन भी बेहतर होता है। मस्तिष्क का विकास तीव्रता से होता रहता है। पिछले खंड के अध्ययन से आप जानते हैं कि जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क में अधिकांश स्नायु कोशिकाएँ बनी होती हैं। इस अवस्था तथा बाद की अवस्थाओं में इन कोशिकाओं का आकार बढ़ता है। धीरे धीरे ये कोशिकाएँ आपस में जुड़कर संयोजित हो जाती है और विशिष्ट कार्य करने लगती है। मस्तिष्क का ये विकास अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इनके कारण बच्चों का अपनी गतिविधियों पर नियंत्रण बढ़ जाता है और उनके क्रियात्मक कौशलों में गति और परिशुद्धता आ जाती है। इसके अतिरिक्त भाषाई और संज्ञानात्मक विकास भी मस्तिष्क के विकास पर निर्भर करता है। वास्तव में सभी क्षेत्रों में विकास मस्तिष्क की परिपक्वता से घनिष्ठ रूप से संबद्ध है। इस अवधि में मांसपेशी तंतुओं की लंबाई तथा मोटाई बढ़ती है तथा मांसपेशियों के नियंत्रण में सुधार आता है। गर्भ में आरंभ हुई कोमलास्थि के सख्त होने की क्रिया जारी रहती है। रीढ़ की हड्डी और टांगों तथा बाहों की हड्डियाँ सख्त होने लगती है, जिसके कारण बच्चे अपने शरीर के भार को संभाल पाने में समर्थ होने लगते हैं। इस कारण वे सीधे खड़े हो पाते हैं तथा अधिक जटिल क्रियात्मक कार्यों में दक्षता प्राप्त करने लगते हैं। शरीर में हड्डियों की संख्या भी बढ़ती है। छोटी हड्डियाँ जुड़कर बड़ी हड्डी का आकार धारण कर लेती है तथा कोमलास्थि तंतु सख्त होकर नई हड्डियों में परिवर्तित हो जाते हैं। तीन वर्ष के होते होते बच्चों के पूरे बीस दांत निकल आते हैं। इन्हें दूध के दांत भी कहते हैं।
इस अवधि के अंतर्गत दृष्टि, श्रवण, स्वाद, गंध तथा स्पर्श संबंधी योग्यताएँ भी अधिक विकसित हो जाती है। उपर्युक्त अनुच्छेदों में वर्णित शारीरिक बदलाव बच्चों को चलने, दौड़ने, चढ़ने, कूदने में समर्थ बनाते हैं और स्क्रिबलिंग तथा पकड़ने के क्रियात्मक कौशलों के विकास को बढ़ावा देते हैं। बारह। तीन। स्थूल क्रियात्मक कौशल। स्थूल क्रियात्मक विकास के फलस्वरूप इस अवधि के बच्चे उन योग्यताओं का अर्जन करते हैं जिनमें अधिक क्रियात्मक समन्वय और गति की जरूरत होती है। आइए अब हम इस अवधि में उभरने वाले स्थूल क्रियात्मक कौशलों के विकास के बारे में पढ़ें। ये कौशल हैं चलना, दौड़ना, कूदना और पैरों से प्रहार करना, ठोकर लगाना। स्वयं पैदल चल पाने की योग्यता बच्चों की दुनिया को कई प्रकार से बदल देती है। 11 से 15 माह की आयु के दौरान बच्चे स्वयं बिना किसी सहारे के चलना शुरू कर देते हैं। जब बच्चे पहली बार पैदल चलने का प्रयास करते हैं तो उनके दोनों पाँव एक दूसरे के पास न पड़ अधिक फासले पर पड़ते हैं। पाँव के पंजे भी सीधे न पड़ बाहर की ओर पड़ते हैं तथा संतुलन बनाए रखने के लिए बाहें शरीर से हटी हुई रहती हैं। चलते समय इस आयु के बच्चे अपनी टांगों को घुटनों से नहीं मोड़ते, बल्कि कूल्हों से ही उन्हें हिलाकर चलते हैं, जिससे उनकी चाल अकड़ी हुई रहती है। जब वे 16 से 18 माह के हो जाते हैं तो वे चलते हुए किसी छोटी मेज या कुर्सी को धकेल सकते हैं। चलते हुए वे खिलौने और अन्य हल्की वस्तुओं को उठा लेते हैं और उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं। 18 महीने की आयु के आसपास वे छोटे मोटे इधर उधर पड़े खिलौनों से हटकर चलने के बजाय उनको लांघकर चलते हैं। लौंधकर चलने में उन्हें ज़्यादा मज़ा आता है। अगर पालना फर्श पर रखा हो तो बच्चे अब स्वयं उससे निकल सकते हैं। वही फर्नीचर जो पहले बच्चों के लिए एक बाधा था, अब एक चुनौती बन जाता है। वे उसके ऊपर चढ़ते हैं और उसे धकेलते हैं। लगातार अभ्यास से बच्चों के पैर चलते समय अब सीधे पड़ते हैं, अर्थात उनकी चाल एकसार और वयस्कों की भांति सुस्थिर हो जाती है। पहले की अनियमित चाल अब नियमित हो जाती है। हालाँकि दो साल के बच्चों को अपना संतुलन कायम रखने पर ध्यान नहीं देना पड़ता, फिर भी अगर रास्ते में कोई वस्तु पड़ी हो तो उससे बचकर निकलने के लिए उन्हें नीचे देखना पड़ता है। जब बच्चे पैदल चल पाने में सक्षम हो जाते हैं तो उन्हें डोरी से बंधे खिलौनों को अपने साथ साथ घसीटना रोचक लगता है। ढाई साल की आयु तक अधिकांश बच्चे काफ़ी अच्छी तरह से पैदल चल लेते हैं। चलने के प्रति आश्वस्त हो, वे भिन्न भिन्न तरीकों से चलना आजमाते हैं, जैसे कि पीछे की ओर अर्थात उल्टा चलना। अधिकांश तीन वर्षीय बच्चे पीछे की ओर चल लेते हैं।
पैदल चल पाने में माहिर हो, वे दौड़ना शुरू करते हैं। शुरू शुरू में इस आयु के बच्चों के दौड़ने में चलने और दौड़ने का मिश्रण होता है और ऐसा लगता है कि मानो वे दौड़कर चल रहे हों। इस प्रकार दौड़ना शुरू होता है। परंतु अभी वे दौड़ना शुरू करते समय और फिर रुकते समय अपनी क्रियाओं पर ठीक प्रकार से नियंत्रण नहीं रख पाते। इस कारण उनका दौड़ना अनियमित लगता है। वे थोड़ी दूरी तक ही दौड़ पाते हैं कि गिर जाते हैं। परंतु फिर उठ खड़े हो पुनः दौड़ना प्रारंभ कर देते हैं। स्थिरता से दौड़ पाने और दौड़ना शुरू करने और रुकने की क्रियाओं पर नियंत्रण शाला पूर्व वर्षों में विकसित होता है। 19 से 24 महीने की अवधि के अंतर्गत बच्चे किसी का हाथ पकड़कर सीढ़ियाँ चढ़ने लगते हैं, तथापि वे घुटनों के बल चल स्वयं सीढ़ियाँ चढ़ और उतर पाते हैं। इसके पश्चात वे एक पाव सीढ़ी पर रखते हैं, फिर दूसरा पाव उसी सीढ़ी पर लाते हैं और इस प्रकार सीढ़ियाँ चढ़ने के लिए वे एक एक सीढ़ी चढ़ते हैं। दूसरे और तीसरे साल के अंतर्गत वे किसी सहारे को पकड़कर बारी बारी से एक पाव के बाद दूसरा पाव उठाकर सीढ़ियाँ चढ़ने में सक्षम हो जाते हैं। तीन वर्ष के कई बच्चे तीन पहियों वाली छोटी साइकिल भी चला सकते हैं। खेल में बच्चे सीढ़ियों या बक्सों पर से चढ़ते उतरते हैं और इन्हीं क्रियाओं के दौरान कूदना, जंपिंग सीख जाते हैं। प्रारंभ के प्रयासों में बच्चे कूदने के लिए एक पाव तो उठा लेते हैं, परंतु दूसरे पाव को उठाते हुए घबराते हैं। इस कारण वे दोनों पाँव उठाकर कूदने की जगह ऊँची सतह से मात्र उतरते हैं। अधिकांश दो वर्षीय बच्चे थोड़ी ऊंचाई, लगभग आधा फुट ऊँची, से दोनों पावों को एक साथ उठाकर कूद सकते हैं। तीन वर्षीय बड़ी गेंदों और अन्य वस्तुओं और खिलौनों पर पैरों से प्रहार, ठोकर मारने, करने का प्रयास करते हैं। तथापि वे ऐसा समन्वित रूप से नहीं कर पाते और उनका पाव ठीक गेंद पर नहीं पड़ता। प्रायः वे ऐसी चेष्टाओं के दौरान गिर भी जाते हैं। इस आयु वर्ग के बच्चों को गेंद फेंकने और पकड़ने, थ्रोइंग एंड कैचिंग वाले खेल रुचिकर लगते हैं। किंतु इन खेलों के लिए आवश्यक कौशल अभी उनमें पूर्णतः विकसित नहीं होते। शायद आपने कभी किसी बच्चे के साथ ऐसा खेल खेला हो। क्या आपने इस बात पर ध्यान दिया कि वे किस प्रकार गेंद फेंकते या पकड़ते हैं? यदि आप चाहें तो उनकी क्रियाओं का विवरण नीचे दी गई जगह में लिखें और उसके बाद निम्नलिखित विवरण से मिलाएँ। गेंद को पकड़ने की तैयारी में तीन वर्षीय बच्चे अपनी बाहों को अकड़ाकर आगे की ओर सीधा फैला लेते हैं। परंतु जैसे ही गेंद नज़दीक आती है, वे घबराकर पीछे हट जाते हैं और गेंद उनके हाथों से निकल जाती है।
यदि गेंद संयोग से उनके हाथों में आ गिरती है तो वे उसे अपने शरीर से सटाकर पकड़ लेते हैं। यदि गेंद उनसे कुछ दूर, आगे या पीछे की ओर आए तो गेंद पकड़ने के लिए बच्चे स्वयं आगे या पीछे, दाएँ या बाएँ नहीं हिलते। गेंद फेंकते समय बच्चे उसे मात्र आगे की ओर गिरा देते हैं। फेंकने की क्रिया साधारण होती है, जिसमें बच्चे हाथ को ऊपर उठाकर फिर उसे पीछे से आगे लाते हुए गेंद को फेंकते हैं। फेंकते समय वे अपने शरीर को जरा भी नहीं घुमाते और एक पाव को ऊपर उठाने की बजाय दोनों पावों को जमीन पर गड़ाए रखते हैं। इसी कारण वे सही ढंग से गेंद फेंकने में असफल रहते हैं। इन कौशलों के लिए दृष्टि और हाथों की क्रिया में बेहतर समन्वय की आवश्यकता होती है, जो कि शाला पूर्व वर्षों में ही विकसित होती है। स्वस्थ बच्चे हर समय किसी न किसी क्रिया में व्यस्त रहते हैं। आप उन्हें एक क्षण पलंग के नीचे, दूसरे क्षण कुर्सी के ऊपर, कभी दरवाजे के पीछे या फिर अलमारी के अंदर घुसा हुआ पाएँगे। ऐसा प्रतीत होता है मानो वे भंवर की भांति सब जगह मौजूद हों। माता पिता तो निश्चय ही उनकी इन हरकतों से परेशान हो जाते हैं। बच्चों के लिए प्रत्येक वस्तु पुस्तक, गिलास, बर्तन एक खिलौना है। वे उसका अन्वेषण करते हैं और फिर उसे छोड़ किसी नई वस्तु को ढूंढते हैं। बच्चों के लिए गतिशीलता और गतिविधि का क्या महत्व है? गतिशीलता बच्चों को खोज कर पाने के अवसर प्रदान करती है। इन क्रियाओं के दौरान वे अपने आसपास की दुनिया का अन्वेषण करते हैं और अन्य लोगों के संपर्क में आते हैं। गतिशीलता से संतुलन और समन्वय बेहतर होता है। जब वे वस्तुओं को एक दूसरे के ऊपर रखते हैं, उन्हें धकेलते हैं और अपने खिलौनों को एक जगह से उठाकर दूसरी जगह रखते हैं, तब वे यह सीखते हैं कि वे अपने आसपास की चीज़ों पर क्या प्रभाव डाल सकते हैं। वस्तुओं और खिलौनों के साथ खेलते हुए स्थान और दिशा के बारे में भी उनकी जानकारी बढ़ती है। वे अपने अनुभवों से लगातार सीखते हैं। बच्चों के स्वबिंबन, सेल्फ इमेज और स्वमान्यता, सेल्फ एस्टीम के विकास में गतिशीलता की एक महत्वपूर्ण भूमिका है। अपने आप चल पाने की योग्यता बच्चों को स्वतंत्रता का एहसास दिलाती है और आत्मविश्वास के साथ चुनौतियों का सामना करने में सक्षम बनाती है। अगर बच्चों की गतिशीलता पर पाबंदी लगाई जाए तो मुमकिन है कि उनका अपनी शारीरिक योग्यताओं के बारे में विश्वास न बढ़े और वे हमउम्र बच्चों तथा वयस्कों के साथ खेलने में मिमक महसूस करें। इकाई पंद्रह में आप इस विषय में और अधिक जानकारी प्राप्त करेंगे। आप सुन रहे ऑडियो लर्न IGNOU को। बारह।
चार, सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल। तेरह से छत्तीस माह की अवधि के दौरान बच्चे अपने हाथों का प्रयोग अधिक कुशलता से कर पाते हैं। वे अब छोटी छोटी वस्तुओं को बेहतर ढंग से उठा और पकड़ सकते हैं। परिणामस्वरूप, वे कई ऐसे कार्य कर पाते हैं, जो कि उनके लिए पहले कठिन थे। पकड़ना। पंद्रह महीने के बच्चे वयस्कों की भांति अंगूठे और कनिष्ठ अंगुली के प्रयोग से चीज़ों को पकड़ सकते हैं। कनिष्ठ अंगुली और अंगूठे से किसी वस्तु को पकड़ पाने की यह योग्यता बहुत महत्वपूर्ण है और हम इसका प्रयोग अपने दैनिक जीवन में कई कार्यों जैसे लिखने, बटन बंद करने या खाना खाने के लिए करते हैं। इस आयु वर्ग के बच्चे बटन, कंकड़ या बीज जैसी छोटी वस्तुओं को सफलतापूर्वक उठा सकते हैं। जैसे जैसे उनके पकड़ने के कौशल में सुधार आता है, वे वस्तुओं को एक के ऊपर एक रखने में रुचि लेते हैं और 18 महीने की आयु के बच्चे लकड़ी के गुटकों, ब्लॉक के साथ खेलते हुए उन्हें एक दूसरे के ऊपर रखकर मीनार बना सकते हैं। इस क्रिया में उनको कितना आनंद मिलता है, यह इस बात से झलकता है कि वे गुटकों से बनी इस मीनार को बार बार गिराकर बनाते हैं। आँखों और हाथों के बीच समन्वय के विकसित होने से पालनकर्ता द्वारा डिम्बे के ढक्कन में बनाए गए छोटे छोटे छेदों में से बच्चे बटन और कंकड़ डाल पाते हैं। तीन वर्ष के होने तक वे पुस्तक के कुछ पत्रों को पलट सकते हैं। बच्चे अब स्वयं भोजन खाने में रुचि दिखाते हैं। वे मजबूती से दोनों हाथों में गिलास को पकड़, उसे टेढ़ा कर पानी पी सकते हैं। तथापि, अभी वे यह कार्य बहुत अच्छी तरह नहीं कर पाते हैं। ऐसा करते हुए प्रायः गिलास में से कुछ सामग्री छलककर गिर भी जाती है। वे अपने हाथ या चम्मच से स्वयं खाने की जिद तो करते हैं, लेकिन ऐसा करते हुए कुछ भोजन उनके मुँह के आसपास लग जाता है और कुछ भोजन कटोरी से मुँह तक ले जाते समय गिर भी जाता है। तीन वर्ष के होने तक वे बिना गिराए खाना खा सकते हैं और पानी पी सकते हैं। स्क्रिबलिंग, कागज़ या किसी भी सतह पर लेखन सामग्री से आड़ी तिरछी, टेढ़ी मेढ़ी, गोल चकोर घसीटों के रूप में लिखाई को स्क्रिबलिंग कहते हैं। आमतौर पर जीवन के दूसरे वर्ष में ही बच्चे पेन, पेंसिल, रंग आदि को पड़ा देख उन्हें उठाकर कागज़, दीवार या किसी भी सतह पर स्क्रिबलिंग करने लगते हैं। स्क्रिबलिंग लिखाई करने की प्रारंभिक अवस्था है। मांसपेशियों में बढ़ता हुआ समन्वय उन्हें हाथ में चौक, पेंसिल, रंग आदि पकड़ पाने में समर्थ बनाता है, जिससे वे स्क्रिबलिंग करते हैं। शुरू शुरू में जब बच्चे स्क्रिबलिंग करना प्रारंभ करते हैं तो वे रंग पेंसिल को कसकर अपनी मुट्ठी में पकड़ते हैं।
उनकी पकड़ इतनी मजबूत होती है कि कुछ समय बाद थकान के कारण उनकी हथेली खुल जाती है और रंग हाथ से गिर जाते हैं। इन बच्चों द्वारा खींची गई लकीरें हमें ऐसी लगती है जैसे वे अनायास ही खींची गई हों, परंतु ऐसा नहीं है। बच्चे आगे पीछे की ओर घसीटे निश्चित रूप में मारते हैं। इस उम्र में खींची गई लकीरें साधारणतया सीधी होती है और वे ऐसी लकीरें बार बार बनाते हैं। स्क्रिबलिंग करने में बच्चे इतने संलग्न होते हैं कि कहीं और देखते हुए भी वे अपने हाथों की क्रिया जारी रखते हैं। इस उम्र में बच्चों का अभी अपने हाथों की क्रियाओं पर पूरा नियंत्रण नहीं होता। अतः कई बार स्क्रिबलिंग करते हुए लकीरें कागज से बाहर चली जाती हैं। स्क्रिबलिंग करते समय बच्चे बड़े बच्चों और वयस्कों की तरह कलाई का प्रयोग नहीं करते, बल्कि वे कंधे से ही पूरी बाह को आगे पीछे हिलाते हैं, जिसमें कंघे और कुहनी दोनों का ही इस्तेमाल होता है। यह अवस्था ढाई से तीन वर्ष की आयु तक चलती है। तथापि कुछ बच्चे जिनका समन्वय बेहतर होता है, तीन वर्ष के होने से पहले ही स्क्रिबलिंग की अगली अवस्था में पहुंच जाते हैं। इस अवस्था में बच्चों की स्क्रिबलिंग के नमूनों में गोलाकार, अर्धगोल और फंदे के आकार के नमूने देखे जा सकते हैं। यह इस बात को सूचित करता है कि बच्चों ने अब अपनी कलाई का प्रयोग करना प्रारंभ कर दिया है। यह मांसपेशियों के बेहतर समन्वय को दर्शाता है। अब स्क्रिबलिंग की लकीरें कागज के बाहर नहीं जाती। यह आँखों तथा हाथों बढ़ते हुए समन्वय और मांसपेशियों के नियंत्रण का सूचक है। बच्चे स्क्रिबलिंग के साथ विभिन्न प्रकार के प्रयोग करते हैं और लेखनी पर दबाव की मात्रा को बदलते रहते हैं, जिससे कभी लिखाई गहरी या कभी हल्की हो जाती है। अपनी इस लिखाई को देख बच्चों में यह भावना उमड़ती है कि वह कुछ कर सकते हैं। यह उनकी उपलब्धियों से एक है। इस उम्र के कुछ बच्चे जिन्हें विशेष रूप से सिखाया गया हो कुछ अंक और अक्षर लिख पाते हैं और चकोर तथा त्रिकोण आदि बना सकते हैं, किंतु ये आकृतियां वे ठीक से नहीं बना पाते और बच्चों को इन्हें बनाने में कठिनाई होती है। लिखाई सिखाते समय बच्चों के साथ जोर जबरदस्ती नहीं करनी चाहिए। आपने इस आयु वर्ग के बच्चों का स्क्रिबलिंग करते हुए देखा होगा। उनकी स्क्रिबलिंग में आपने कौन-कौन से रूप और भाका देखे? आप उनकी किपलिंग के नमूने इकट्ठे कर सकते हैं और उनका विवरण नीचे दी गई पंक्तियों में लिख सकते हैं।
जैसे जैसे शाला पूर्व वर्षों में बच्चों की सूक्ष्म मांसपेशियाँ और विकसित होंगी वैसे वैसे लिखाई भी विकसित होगी। अगले खंड में शाला पूर्व वर्षों के दौरान स्क्रिबलिंग और लिखने के चरणों की चर्चा की जाएगी। अन्य क्षेत्रों में विकास की तरह बच्चों के क्रियात्मक कौशलों का विकास भी स्नायु तंत्र की परिपक्वता पर आधारित है। परंतु जब बच्चे किसी कौशल को सीखने के लिए जैविक रूप से तैयार हो जाते हैं तो उन्हें अभ्यास के अवसर और प्रोत्साहन देना आवश्यक है। यदि कोई बच्चा किसी कौशल को सीखने के लिए परिपक्व नहीं है तो उसे सीखने के लिए मजबूर न करें। कभी-कभी किसी बीमारी या दुर्घटना के कारण बच्चे के विकास में कुछ बाधा आ सकती है। साथ ही साथ इस उम्र में बच्चे कई नई चीज़ें आजमाते हैं और हो सकता है कि वे सभी कौशलों में समान रूप से निपुण न हों। जब वे एक कौशल की तरफ ध्यान दे रहे होते हैं तो हो सकता है कि वे दूसरे कौशलों को सीखने में पीछे रह जाए, परंतु यह चिंता का कारण नहीं है। हम सब में, विशेषकर बच्चों में, सक्षम और दक्ष होने की प्राकृतिक इच्छा होती है, जिसके परिणामस्वरूप हम निरंतर प्रयत्न करते रहते हैं। इस आयु में अगर कौशल सीखने में थोड़ा विलंब हो जाए तो बाद में उसकी प्रतिपूर्ति की जा सकती है। इस आयु के बच्चे कार्य करने के लिए एक हाथ का दूसरे से अपेक्षाकृत अधिक प्रयोग करने लगते हैं और फिर आगे चलकर मुख्य रूप से उसी हाथ का प्रयोग करते हैं। जन्मोपरांत प्रथम वर्ष में शिशु किसी वस्तु को पकड़ने या उठाने के लिए दोनों हाथों को बराबर रूप में प्रयोग करते हैं। दो वर्ष के होने पर वे एक हाथ का इस्तेमाल दूसरे हाथ की अपेक्षा अधिक करते हैं। उनकी यह वरीयता पाँच से छह वर्ष की आयु तक स्पष्ट रूप से देखी जा सकती है और इसी हाथ को प्रधान हाथ कहा जाता है। हम में से अधिकांश अपने दाएँ हाथ को प्रधान रूप में इस्तेमाल में लाते हैं। कुछ लोग बाएँ हाथ का प्रधान रूप में प्रयोग करते हैं, जबकि कुछ दोनों हाथों का बराबर प्रयोग करना सीख जाते हैं। बाएँ हाथ को प्रधान रूप से इस्तेमाल करने वाले लोगों को थोड़ी कठिनाइयाँ आती हैं, क्योंकि अधिकांश औजार और उपकरण जैसे कि कैंची, संगीत वाद्य यंत्र, लिखने वाली मेज, दरवाजों के हैंडल आदि दाएँ हाथ का प्रयोग करने वाले लोगों के लिए बनाए जाते हैं। फिर भी बायां हाथ इस्तेमाल करने वाले दाएँ हाथ का इस्तेमाल करने वालों की दुनिया में समायोजन करना सीख जाते हैं। अध्ययनों ने दर्शाया है कि दायां हाथ या बायां हाथ इस्तेमाल करने वाले बच्चों में स्कूल संबंधी उपलब्धियों, व्यक्तिगत सामाजिक संबंधों या बुद्धि संबंधी कोई भिन्नता नहीं होती।
इससे पहले कि हम इस अध्याय को समाप्त करें, यह बताना महत्वपूर्ण होगा कि यद्यपि हमने स्थूल और सूक्ष्म क्रियात्मक कौशलों के विकास की चर्चा अलग अलग की है, तथापि बच्चों की अधिकांश क्रियाओं में स्थूल और सूक्ष्म क्रियात्मक कौशलों का मिश्रण होता है। बोध प्रश्न एक। नीचे दिए गए स्थान में निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। एक, तेरह से छत्तीस माह के बच्चों के शारीरिक विकास के उन चरणों का विवरण दीजिए जो क्रियात्मक कौशलों के अर्जन में सहायक होते हैं। बारह। अंश, बच्चों की देखभाल। वृद्धि और विकास के साथ साथ बच्चों के लिए अपेक्षित भोजन की मात्रा और प्रकार तथा बच्चों के खाने की दैनिक अनुसूची में परिवर्तन आता है। वृद्धि की जांच तथा टीकाकरण इस आयु में भी जारी रहने चाहिए। आइए हम देखभाल के इन पहलुओं के बारे में निम्नलिखित उपभाग को पढ़ें। 12.5 एक, आहार। तेरह से छत्तीस माह की अवधि के दौरान खाना बच्चों के लिए एक सामाजिक क्रिया बन जाती है और वे दूसरों के साथ मिल बैठकर तथा बांटकर खाना पसंद करते हैं। थके होने पर या भूख लगने पर बच्चे कभी-कभी अपनी विश्राम और भोजन संबंधी आवश्यकताओं को अभिव्यक्त नहीं कर पाते। ऐसे में वे रोते हैं या चिड़चिड़े हो जाते हैं। जब बच्चे खेल में संलग्न होते हैं तो संभव है कि वे खाने की ओर कम ध्यान दें तथा उन्हें भूख का एहसास भी न हो। अतः पालनकर्ता को बच्चों की आवश्यकताओं के प्रति सतर्क होना जरूरी है। उसे चाहिए कि वह बच्चे को आराम करने के अवसर दे और नियमित रूप से नियत समय पर भोजन दे। यद्यपि कई घरों में बच्चों के लिए पर्याप्त मात्रा में भोजन उपलब्ध होता है, फिर भी बच्चों को उनकी आवश्यकता के अनुरूप पर्याप्त भोजन नहीं मिल पाता। भोजन का अभाव आमतौर पर गरीबी से संबंधित होता है। कभी-कभी मां की लापरवाही भी इसका कारण हो सकती है। ऐसी स्थिति में शिशुगृह केंद्रों की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। केंद्र में दिए जाने वाले पूरक आहार बच्चों के लिए महत्वपूर्ण हैं। इस विषय के बारे में आप खंड सात में विस्तार से पढ़ेंगे।
कई बार भोजन करते समय बच्चे अपनी मनमानी करने की जिद करते हैं। कभी-कभी माँ भी बच्चे पर जोर डालती है कि उसे जो दिया जा रहा है वह उसे खा ले। परंतु यदि बालिका एक विशेष खाद्य पदार्थ नहीं खाती तो बेहतर है कि इस खाद्य विशेष को खाने के लिए उसे विवश न किया जाए। आप उस खाद्य पदार्थ को किसी अन्य रूप में उसे दे सकते हैं। उदाहरण के लिए, यदि बालिका सब्जी नहीं खाती तो आप सब्जी को दाल में पकाकर या रोटी के अंदर भरकर भी उसे दे सकते हैं।
पालक को मूंग की दाल के साथ और घिया को चने की दाल के साथ पकाया जा सकता है। पालक या मेथी को बारीक काटकर उसे आटे में गूंदकर रोटी अथवा पूरी बनाई जा सकती है। बच्चों को ये हरी पूरियाँ बहुत पसंद आएंगी। गोभी या मूली जैसी सब्जियों को कद्दूकस करके उसके भरवा पराठे बनाए जा सकते हैं। सांबर जैसे भोजन पदार्थ जो कि दालों और सब्जियों के मिश्रण से बनते हैं, भी बच्चों को दिए जा सकते हैं। निम्नलिखित अनुच्छेद में सूजी के चीले बनाने की विधि दी गई है, जिसमें आप किसी भी सब्जी का इस्तेमाल कर सकते हैं। चार चम्मच सूजी लें। उसमें पानी और एक चुटकी नमक अच्छी तरह से मिलाकर घोल तैयार करें। इसे दो तीन घंटे तक रखा रहने दें। प्याज, गाजर, पालक तथा बंदगोभी जैसी सब्जियां काट लें। तवे को आग पर गर्म होने के लिए रख दें और एक चम्मच खाने का तेल उस पर डाल दें। फिर दो चम्मच सूजी के घोल को तवे पर डालकर फैला दें। इस पर अब कटी हुई सब्जियां फैला दें। इस चीले को धीमी आंच पर पकाएं। जब उसकी निचली परत पककर सुनहरे भूरे रंग की हो जाए तो उसे पलट दें। इसे दो तीन मिनट तक पकने दें। दोनों ओर से सुनहरे भूरे रंग जैसा होने पर चीला परोसा जा सकता है। इस प्रकार आप उपर्युक्त सामग्री को बदलकर अन्य तरीके से भी चीला बना सकते हैं। किसी भी व्यक्ति के लिए आहार आयोजित करते समय यह ध्यान रखना आवश्यक है कि आहार संतुलित होना चाहिए। संतुलित शब्द से हमारा क्या तात्पर्य है? संतुलित आहार में शरीर के लिए अनिवार्य सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में होते हैं। मानव शरीर के लिए आवश्यक पौष्टिक तत्वों को निम्नलिखित प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। वसा और कार्बोज जो कि शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं, प्रोटीन जो शरीर निर्माण में सहायक होते हैं, और खनिज लवण तथा विटामिन जो शरीर को रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करते हैं। आहार में इन पांच पौष्टिक तत्वों के अतिरिक्त पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ भी होने चाहिए। आइए हम कुछ खाद्य पदार्थों की उनके द्वारा प्रदान किए जाने वाले पौष्टिक तत्वों के अनुसार सूची बनाएं। कार्बोज प्रदान करने वाले खाद्य पदार्थ गेहूं, चावल, रागी, ज्वार अर्थात अनाज और चीनी। प्रोटीन प्रदान करने वाले खाद्य पदार्थ दालें, दूध, दूध से बने पदार्थ, अंडा, मांस, मछली। वसा प्रदान करने वाले खाद्य पदार्थ तेल, घी, वनस्पति तेल और मक्खन।
विटामिन तथा खनिज लवण वाले खाद्य पदार्थ साग सब्जी तथा फल। उपर्युक्त खाद्य पदार्थ इन पौष्टिक तत्वों, जिनको ऊपर बताए अनुसार वर्गीकृत किया गया है, के साथ साथ और भी पौष्टिक तत्व प्रदान करते हैं। उदाहरणतः गेहूं काफी मात्रा में कार्बोज तो प्रदान करता ही है, परंतु साथ ही साथ इसमें और भी पौष्टिक तत्व होते हैं। तथापि खाद्य पदार्थों को उनसे प्राप्त प्रमुख पौष्टिक तत्वों के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। इसलिए यह खाद्य पदार्थ हमारे भोजन में उस एक पौष्टिक तत्व के स्रोत में महत्वपूर्ण है। यदि इस बात पर ध्यान दिया जाए कि प्रत्येक आहार में उपर्युक्त पाँच वर्गों कार्बोज, प्रोटीन, वसा, खनिज लवण और विटामिन में से एक एक खाद्य पदार्थ लें तो हर आहार संतुलित आहार हो जाएगा। प्रत्येक आहार अगर संतुलित होगा, विशेषकर तीन मुख्य आहार, सुबह का नाश्ता, दोपहर का भोजन और रात्रि का भोजन, तो व्यक्ति के पूरे दिन का आहार संतुलित होगा। यह मुमकिन है कि आपको ऐसा लगे कि प्रत्येक वर्ग में से एक एक खाद्य पदार्थ लेना तो बहुत महँगा पड़ेगा और ऐसा भोजन पकाना भी मुश्किल होगा, परंतु ऐसा नहीं है। उदाहरण के लिए फिरोजा को परोसे गए निम्नलिखित आहार को लीजिए। उसने बेसन गोभी की रोटी दही के साथ खाई। रोटी बनाने के लिए बेसन और कद्दूकस की हुई गोभी गेहूँ के आटे में गूंधी गई थी। फिरोजा को संतुलित आहार मिला। रोटियों से उसे कार्बोज, प्रोटीन और विटामिन तथा खनिज लवण मिले। गेहूँ से कार्बोज, बेसन से प्रोटीन और गोभी से विटामिन तथा खनिज लवण मिले। आप गोभी के स्थान पर मेथी या पालक जैसी हरी पत्तेदार सब्जियाँ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रोटियों पर लगे तेल से वसा की प्राप्ति हुई, दही से प्रोटीन मिला। इस प्रकार सिर्फ दो खाद्य पदार्थों से ही संतुलित आहार बनाया जा सका। आइए अब देखें कि हेमा ने सुबह के नाश्ते में क्या खाया। उसने दूध, एक अंडे का सैंडविच और पपीते का एक छोटा टुकड़ा खाया। अंडे और दूध से उसे प्रोटीन मिला, डबल रोटी से कार्बोस, पपीते से विटामिन और खनिज लवण और सैंडविच में लगाए गए मक्खन से उसे वसा मिली। इस प्रकार हेमा ने भी संतुलित आहार खाया। इसके विपरीत सुनीता ने सादे परांठे अचार के साथ खाए। इसके आहार में मुख्य रूप से कार्बोज और वसा शामिल थे। इसी आहार से उसे कुछ मात्रा में शेष पोषक तत्व भी मिले होंगे, परंतु विटामिन, खनिज या प्रोटीन प्रदान करने वाले कोई भी मुख्य स्रोत इस आहार में सम्मिलित नहीं है।
यह सुनिश्चित करना बहुत महत्वपूर्ण है कि प्रत्येक आहार जो बच्चे खाएँ, वह संतुलित हो। बच्चों को कितनी मात्रा में भोजन दिया जाना चाहिए, प्रायः इसका सबसे अच्छा सूचक उनकी भूख है। लेकिन जब बच्चे खेल में व्यस्त होते हैं तो वे खाना भूल सकते हैं और कुछ बच्चों को भूख कम लगती है। ऐसे मामलों में बच्चों को संतुलित आहार नहीं मिलेगा। आता बच्चों के आहार के बारे में आपको बहुत सावधानी बरतनी पड़ेगी। तीन मुख्य आहार सुबह का नाश्ता, दोपहर और रात्रि का भोजन इस उम्र के बच्चों को अवश्य देना चाहिए। लेकिन इस उम्र में बच्चे एक समय में ज़्यादा भोजन नहीं खा सकते, इसलिए उन्हें दिन में दो या तीन बार ज़्यादा मात्रा में भोजन देने के बजाय बेहतर है कि उन्हें थोड़ी मात्रा में थोड़ी-थोड़ी देर के अंतराल में आहार दिया जाए। आता तीन मुख्य आहारों के अतिरिक्त बच्चों को इन आहारों के बीच-बीच में पौष्टिक अल्पाहार देते रहना चाहिए। नाश्ते और दोपहर के भोजन के बीच में और शाम को चाय के समय आप उन्हें कोई फल, सैंडविच, बिस्कुट दे सकते हैं। आप निम्नलिखित तरीके से पौष्टिक लड्डू बना सकते हैं। थोड़े से तेल में गेहूँ के आटे, बेसन और मूंगफलियों को भून ले। गुड़ के इस्तेमाल से मीठा सीरा बना ले। इन दोनों सामग्रियों को परस्पर मिलाकर उससे लड्डू बना ले। आप इन लड्डुओं को डिब्बे में संग्रह कर दिन में एक या दो बार बच्चों को दें। इस अवधि के बच्चों में प्रोटीन और ऊर्जा की आवश्यकता अधिक होती है, क्योंकि उनकी वृद्धि तीव्रता से हो रही होती है और वे अधिक क्रियाशील भी होते हैं। प्रोटीन की आवश्यकता शारीरिक निर्माण के लिए आवश्यक है और कार्बोज तथा वसा ऊर्जा प्रदान करते हैं। ये सुनिश्चित कर ले कि बच्चे के आहार में ये सभी पौष्टिक तत्व पर्याप्त मात्रा में हों। 12 मई 2002 टीकाकरण। पिछले खंड में आपने शिशुओं के लिए आवश्यक टीकाकरण के बारे में पढ़ा। टीकाकरण 13 से 36 माह की अवधि में भी जारी रहना चाहिए। 16 से 24 महीने की आयु में बच्चों को डीपीटी और पोलियो की बूस्टर खुराक अवश्य दें। बूस्टर खुराक देते समय याद रखें कि यह पिछली खुराक के पूरे एक वर्ष के बाद ही दी जा रही हो। बोध प्रश्न दो। दो, नीचे दो आहारों का विवरण है। एक जो रवि को दिया गया और दूसरा जो माला को दिया गया। आपके विचार में किसको ज्यादा संतुलित आहार मिला? माला का दोपहर का भोजन पालक की रोटी, पालक को काटकर आटे में गंधकर कीमा करी के साथ। रवि का दोपहर का भोजन चावल और चने की दाल, पापड़ के साथ। बारह।
छह सारांश। इस इकाई में तेरह से छत्तीस माह की अवधि के अंतर्गत होने वाली शारीरिक और क्रियात्मक विकास की चर्चा की गई है। अस्थिपंजर मांसपेशियों और मस्तिष्क की परिपक्वता क्रियात्मक कौशलों के अर्जन में सहायक होती है। क्रियात्मक कौशलों के विकास के अंतर्गत आपने पढ़ा कि तीन वर्ष के होने तक बच्चे भागने, दौड़ने, कूदने, फांदने, ठोकर लगाने तथा पीछे की ओर चलने में समर्थ हो जाते हैं। उनका अपने हाथों पर नियंत्रण बेहतर हो जाता है और वे छोटी वस्तुओं को पकड़ पाते हैं। स्क्रिबलिंग इस अवस्था में उभरती है। अपने अंगूठे और कनिष्ठ अंगुली से पेंसिल को पकड़कर लिखना वे बाद में सीखेंगे। बच्चों को संतुलित आहार देना आवश्यक है। इसका तात्पर्य यह है कि उन्हें पांचों पोषक कार्बोज, प्रोटीन, वसा, विटामिन तथा खनिज लवण आहार में मिलने चाहिए। इस अवस्था में बच्चों को जो जो टीके लगवाने चाहिए वह भी बताया गया है। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो।